प्रिय हरियाणावासी भाइयों बहनों, दुनिया के कई देशों के साथ साथ कोरोना वायरस अपने देश में भी दूसरी स्टेज तक पहुंच गया है। ये वह समय है जब हमें अधिक सतर्कता के साथ एकजुट होकर इसका मुकाबला करना है और इसे इसी दौर से ही वापस लौटाना है। इसी दिशा में प्रधानमंत्री श्री मोदी जी ने राष्ट्र को संबोधित करते हुए 22 मार्च अर्थात रविवार को जनता कर्फ्यू का आह्वान किया है। इसका उद्देश्य कोरोना के चक्र को तोड़ना है और अपने लिए सुरक्षा चक्र बनाना है। इसलिए हमें मिलकर जनता कर्फ्यू को सफल बनाना है। मैं प्रदेश के सभी नागरिकों से अपील करता हूं कि 22 मार्च रविवार को सुबह सात बजे से रात के 9 बजे तक अपने घरों से बाहर न निकलें। साथ ही उस दिन शाम को पाँच बजे थाली ताली आदि बजाकर उन सब कर्तव्यनिष्ठ लोगों जैसे कि सभी आवश्यक सेवाओं में लगे कर्मचारी, अधिकारी, स्वयंसेवी संस्थाएं एवं अन्य स्वेच्छा से व्यक्तिगत तौर पर सेवारत समाज सेवियों का धन्यवाद करें जो इस कठिन समय में हमें आवश्यक सेवाएं प्रदान कर रहे हैं। एक अन्य निवेदन ये भी है कि आप खाने पीने की चीज़ों, दवाइयों आदि की आवश्यक वस्तुओं की चिंता न करें। प्रदेश में इनकी कोई कमी नहीं है और इनकी उपलब्धता सुनिश्चित करने के सभी प्रबंध किए जा रहे हैं। मैं पुनः अनुरोध करता हूं कि आप सब जनता कर्फ्यू के माध्यम से कोरोना वायरस के खिलाफ एकजुटता दिखाएं। सब हरियाणावासी पूरे भारतवर्ष के साथ मिलकर इस जनता कर्फ्यू के माध्यम से सुरक्षा चक्र बनाएं। धन्यवाद। जय हिंद, जय हरियाणा।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।